Hello students Welcome to Healthcare Tutorials हम जो fundamental of nursing का जो उसलेबस cover कर रहे हैं उसमें हम आगे का जो topic cover करने जा रहे हैं वो हमारा nursing process है जो कि fundamental of nursing का एक significant topic होता है एक important topic होता है nursing process जिसके base पर पूरा nursing care dependent होता है इस nursing process को जब हम cover करेंगे nursing process के बाद हम एक-एक step के अलग-अलग videos बनाएंगे एक-एक phases के अलग-अलग videos बनाएंगे पूरा इसमें history collection के बारे में आपको बताया जाएगा और वो सारी चीजें इसमें cover की जाएगे जिसे और आपका mental status examination होता है अब physical history होती है उसका जो total history जो patient की cover करते हैं कौन-कौन से उसके important जो उसके steps होते हैं वो सारी चीजें आगे की वीडियो में cover की जाएगे यह हमारा एक overview का वीडियो जिसमें के अवल nursing process को discuss out करेंगे और उसके बाद इसी को follow up करते हुए आगे के वीडियो आपको दिखाई देते रहेंगे तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने क्योंकि यह जो एक पूरा playlist इसका बनने जा रहा है वो एक बहुत ही important content आपके लिए होने वाला है तो हम बात करते हैं nursing process पर नर्सिंग ले जा सकते हैं क्या care हम करेंगे कैसे हम उस nursing care को आगे पहचाने कैसे उसको करेंगे कैसे implement करेंगे कैसे वो सारी चीजें समझना एक step wise जो है उसका determination करना वह हमारा nursing process होता है जिसमें patient की care के लिए आगे एक care plan पूरा हम डिसाइड करते हैं वह नर्सिंग process के भिहाब पर ही डिसाइड करते हैं इस nursing process के पांच main major steps होते हैं या phases होते हैं जिने कुछ books में आपको seven steps भी दिखेंगे हम पांच और साथ दोने steps की करते हैं पर आपको कर देते हैं पांच steps जो है वह most common steps होते हैं आप जाते हैं assessment जिसमें आप patient जो है वह नर्से जो हैं आप पेशन पारे में information gather करने का काम करते हैं gatherứng data को gather गैदर करते हैं क्या स्यम्टम सैं Palestinian वह क्या लक्षण दिखा दिए रहें उन सारे डेटा को गैदर करना एस्विंट हो जाता है इसका हमार राइस डाता है डाइगनोसिस डाइगनोसिश की बात करेंगे जिसम्में इन सिंटम की बेस पर और जो हमने assessment किया था, इन symptoms के base पर disease को identify करने की कोशिज करते हैं, हम disease को पहचानने कोश करते हैं, actual में symptoms किस disease के कारण आपको दिखाई दे रहे हैं, यह हमारा diagnosis में आ रहता है, next हमारा रहता है planning, planning में क्या होता है, कि plan जब हम करते हैं, तो हमें यह देखना होता है, जो करते हैं, हमारा care का goal क्या होगा, उस goal का outcome क्या निकलेगा, और हम कौन-कौन से actions, इस step के अंदर, यह के से कियर के अंदर perform करने जा रहे हैं, जो patient के हम के कर रहे हैं, इस nursing care के अंदर हम कौन-कौन-कौन से steps को क्षःक्षन perform करेंगे, उन action क्या outcome निकल कि आएगा, उनका अग जो planning step होता है उसमें देखा जाता है nursing process का इसके बाद next सब्सक्राइब इसको intervention भी कहा जाता है implementation मतलब जो action हमने plan किया है जो हमने planning में चीजों को plan किया था goal set किया था जो outcome expected किया था उन चीजों को outcome को पाने के लिए हम क्या करते हैं उन्हीं action को perform कराते हैं मतलब काम को करते हैं लाइक हमने अगर सोचा था कि हमें PCM देनी है तो हम implementation या intervention step में उस PCM को provide करा देते हैं हम दे देते हैं वो हमारा implementation मतलब हमने लागू करना हो जाता है जो भी हमने plan किया था इसके बाद last one मारा आ जाता है evaluation evaluation मतलब हो जाता है मुल्यंग करना मतलब जो हमने उसके उपर implement किया जो हमने लागू किया जो हमने उसको care दिया उनका क्या outcome निकल किया है क्या वो outcome expected था क्या हमने जो expect किया था वैसा outcome है या कुछ rather than expectation जो हमारा outcome निकल किया रहा है क्या हम अपनी जो needs थी, उस patient की जो needs थी, जो care की needs थी, क्या हमने उनको यहाँ पर achieve किया है अगर नहीं किया है तो कैसे achieve कर सकते हैं इसी प्रॉसेस को आगे फिर रिपीट करते हैं ताकि उन गोल्स को एचीव किया जा सके यह हमारा फाइव स्टेप में आता है नर्सिंग प्रॉसेस में इसके बाद हम सेवन स्टेप की बात करें तो पांच स्टेप यही होते हैं बीच में दो स्टेप एड हो जाते हैं जैसे और थर्ड के बाद थर्ड जो आपका आता है आउटकम आइडेंटिफिकेशन देखने मिलता है मतलब जो हमने डाइगनोज किया जो हमने डिजीज को आइडेंटिफाई किया जो हमारा आउटकम निकला साइंस सिंटम्स के बिहाग पर जो हमने डिजीज को आइडेंटिफा हो जाता है और implementation मतलब लागू करना हो जाएगा planning मतलब plan करना जो आप पहले ही बता जा चुका है इसके बाद फिर six step में हमारा rational आ जाता है rational हमारा यह बताता है कि हमने जो चीजें लागू की वो क्यों की मतलब हमने कोई action perform किया तो क्यों दे रहें क्यों दे रहें body temperature को down करने के लिए दे रहें तो इस चीज को हम जो mention करते हैं कि हमने जो action perform किया वो क्यों किया क्या जरूरत थी उस action कि क्या outcome निकला उस action से यह हमारा rational में आ जाता है उसके बाद last one फिर वही evaluation होता है कि total care का क्या outcome निकला हमने जो इतनी देर nursing care plan किया जो हमने उसका nursing process follow किया जो patient की care की उसका total outcome क्या निकला वो outcome क्या expected था या unexpected था जो हमने सोचा था वो achieve किया या नहीं किया यह पूरा का पूरा आपका जाता है evaluation step में तो यह हमारे five step और seven step के nursing process थे इनके notes आपको description box में मिल जाएंगे आप वहांस जाकर के notes को download कर सकते हैं और इसके बाद आगे के वीडियो जो है इसी nursing process के बहाब पे next video हम assessment को cover करेंगे जिसमें हम सारे assessment techniques की बात करेंगे assessment से क्या-क्या data collect करते हैं वह सारी चीजों की बात करें कैसे कैसे assessment करते हैं कैसे क्या उसका procedure होता है वह सारी चीजों की बात हम एक-एक step की assessment diagnosis planning वहरा की करते हुए आगे बढ़ते चलेंगे उसके बाद हम complete history collection की भी बात करेंगे patient की history क्या-क्या चीज़ें लिए जाते हैं क्या-क्या है वह female case में है तो या अधर जो भी एसेस्मेंट है जो भी examinations है उनको हम यहां पर आगे जो follow up वीडियो आएंगे उन में हम बात करते चलेंगे तो अभी तक आपने अगर यह चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो चैनल को